जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, लगातार पंचायती राज विभाग से अलग अलग निर्देश जारी किए जा रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी बहुत सारे निर्देश जारी किए गए हैं। निर्देश क्या है और बहुत ही महत्वपूर्ण है, सभी ग्राम पंचायत के कर्मचारियों के लिए यह निर्देश महत्वपूर्ण दिखाई दे रहा है। यहाँ तक कि जो प्राथमिक विद्यालय के टीचर हैं उनके लिए भी यह निर्देश बहुत ही महत्वपूर्ण दिखाई दे रहा है। दोस्तों, आदेश क्या है, आखिर यह महत्वपूर्ण क्यों है और आखिर सब कर्मचारियों के लिए एक साथ ये निर्देश कैसे इफेक्ट डाल रही है, तमाम जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। आपसे निवेदन करेंगे, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सके। दोस्तों, कोई भी चीज़ें व्यवस्थित तरीके से तो नहीं चल रही है यहाँ पे, लेकिन फिर भी यहाँ पे लगातार प्रयास किए जा रहे हैं कि तमाम चीज़ें व्यवस्थित तरीके से चले और जो ग्राम पंचायत के कर्मचारी हैं वो लापरवाही न करें। क्योंकि दोस्तों, यहाँ पे एप्लीकेशन के जरिए ऑनलाइन सबकी उपस्थिति दर्ज करने की बात कही जा रही है, चाहे ग्राम पंचायत के कोई भी कर्मचारी हो, पंचायत सहायक हो या फिर शिक्षक हो या सफाई कर्मी हो, या रोजगार सेवक हो, बीसी सखी हो या फिर इनके अलावा जो भी कर्मचारी हैं पंचायती राज विभाग के और ख़ास तौर पे जो ग्राम पंचायत के कर्मचारी हैं उनको ऑनलाइन यहाँ पे अपनी उपस्थिति दर्ज करने की बात कही जा रही है और बिल्कुल ही इस पे कार्य प्रगति पे चल रहा है। दोस्तों, पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं, पूरा इन्फॉर्मेशन दिखाने वाले हैं, वो आदेश दिखाने वाले हैं आखिर किस तरीके से ये बातें कही जा रही हैं और किसके लिए ये बहुत सारी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं और एक एक पॉइंट मैं आपको इसमें दिखाने वाला हूँ किसका किसका नाम लिया गया है। और आप, मैं उम्मीद करूँगा आप लोग समझ रहे होंगे, जान रहे होंगे। और मैं आपको सीधा सीधा ले चलता हूं उस पेपर कटिंग पे, उस जानकारी पे, जो जानकारी है उसके बाद फिर आगे चर्चा करेंगे।
के कर्मियों की मनमानी पर लगेगी रोक। ग्राम पंचायतों में तैनात कर्मचारियों को सिर्फ ही विशेष ऐप के माध्यम से ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करानी होगी। शासन की ओर से ऐसी व्यवस्था की जा रही है कि ग्राम पंचायतों में कार्य करने वाले कर्मचारियों को शासन से जारी ऐप के माध्यम से ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करानी होगी। ऐसा इसलिए जिससे कि ग्राम पंचायतों में कार्य करने वाले पंचायत सहायक, वीसी सखी और सफाई कर्मचारी ड्यूटी में किसी भी प्रकार की लापरवाही न कर सके। कर्मचारी की ओर से ऐप के माध्यम से ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज कराई जा सके, इसके लिए शासन स्तर पर तैयारियां तेज हो गई हैं। व्यवस्था लागू होने के बाद लगभग चार हजार कर्मचारियों को ऐप का प्रयोग करना होगा। ग्राम पंचायतों में तैनात सफाई कर्मचारी, पंचायत सहायकों और बीसी सखी पर अपनी जिम्मेदारी के प्रति लापरवाही बरते जाने की शिकायत अक्सर सामने आती रहती है। अक्सर ग्रामीणों की ओर से शिकायत दर्ज कराई जाती है कि सफाई कर्मचारी लंबे समय से ग्राम पंचायत में सफाई के लिए पहुंच ही नहीं रहे हैं। इस संज्ञान को लेते हुए ही अब शासन ने ऐसे कर्मचारियों की ड्यूटी के प्रति लापरवाही व अंकुश लगाने के लिए अब नई व्यवस्था लागू करने की तैयारी कर दी है। जिस प्रकार से शिक्षा विभाग के कर्मचारी की ऐप के माध्यम से उपस्थिति दर्ज की जाएगी, इसी प्रकार से अब ग्राम पंचायतों में कार्यरत कर्मचारियों पर भी यह व्यवस्था लागू करने की तैयारी है। डीपीआरओ कार्यालय के अनुसार ग्राम पंचायतों में कार्यरत कर्मचारियों के लिए विशेष ऐप लाने की तैयारी की जा रही है। संबंधित ऐप के माध्यम से कर्मचारियों को उपस्थिति दर्ज करानी होगी। ग्रामीणों का मानना है कि यदि ऐप के माध्यम से उपस्थिति दर्ज कराने की व्यवस्था लागू होती है तो इससे कर्मचारियों की ड्यूटी के प्रति लापरवाही पर काफ़ी हद तक अंकुश पाया जा सकेगा। कटरिया के सुनील कुमार व संजय ने कहा कि यदि ऐप के माध्यम से ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज कराए जाने की व्यवस्था लागू कर दी जाए तो इससे ग्राम पंचायत की स्थिति में काफ़ी सुधार होगा। सभी कर्मचारी अपने जिम्मेदारी के प्रति पूरी तरह ईमानदार दिखाएंगे। जिले की सभी 902 ग्राम पंचायतों में लगभग 4000 कर्मचारी कार्यरत है। शासन स्तर पर चल रही है तैयारी। ऐप के माध्यम से ग्राम पंचायत के कार्यरत कर्मचारियों की ओर से ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करने के को लेकर शासन के लिए लिखित जानकारी नहीं दी गई है। शासन स्तर पर इसे लेकर तैयारियां चल रही हैं। शीर्ष ऐप के माध्यम से उपस्थिति दर्ज कराने की व्यवस्था लागू होने की संभावना है। अवनीश कुमार श्रीवास्तव, डीपीआरओ।
तो दोस्तों देखा आपने किस तरीके से यहाँ पे पंचायत सहायक, रोजगार सेवक, सफाई कर्मी, इसके अलावा जितने भी कर्मचारी हैं ग्राम पंचायत में, चाहे वो प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक हों, ये सभी ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करने की बात कही जा रही है और एप्लीकेशन के माध्यम से उपस्थिति दर्ज करने की बात कही जा रही है। दोस्तों इसमें साफ साफ लिखा गया है कि सभी लोग यहाँ पे लापरवाह पाए जा रहे हैं लगातार, वो समय पे अपने कार्य को अंजाम नहीं देते हैं, समय पे विद्यालय नहीं पहुँचते हैं, समय पे सचिवालय पे नहीं पहुंचते हैं और जो सफाई कर्मचारी हैं वो तो कभी दिखते ही नहीं हैं। ऐसा लोगों का यहाँ पे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा यहाँ पे शिकायतें पहुँची हैं, तब जाके ये तमाम निर्णय लिए जा रहे हैं और ये बड़े स्तर से निर्णय लिया जा रहा है। यह लखनऊ लेवल का निर्णय है और वहाँ से एप्लीकेशन का यहाँ पे देखरेख की जाने वाली है और सबके लिए एप्लीकेशन लॉन्च होने वाला है कि आप लोग खुद ही अपनी उपस्थिति दर्ज कर लें कि कितने समय पे आ रहे हैं, कितने समय पे जा रहे हैं, ये तमाम चीज़ें एप्लीकेशन में दर्ज होने वाली हैं। तो अब कहीं ना कहीं जो लापरवाहियाँ हैं ग्राम पंचायत में वो कुछ ना कुछ कम हो जाने वाली हैं, क्योंकि दोस्तों ये जब ऑनलाइन चीज़ सारी चीज़ें हो जाती हैं तो फिर आपको उपस्थिति देना ही देना पड़ेगा और जो भी कर्मचारी हैं उनको फिर अब बहुत ही ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है और अपना अटेंडेंस, अपनी उपस्थिति अब ऑनलाइन के माध्यम से बहुत जल्द शुरू हो जाने वाला है और इसको अच्छे तरीके से निर्वहन करने के लिए तमाम अधिकारी भी इस पे लगातार कार्यरत हैं, इस पे फोकस दे रहे हैं और ये कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार, करप्शन कम करने का, जो लापरवाहियाँ हैं उसको कम करने का बेहतर तरीका देखने को मिल रहा है। दोस्तों उम्मीद करेंगे आपको ये तमाम जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहें, हम आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट से लगातार रूबरू कराते रहेंगे। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली जानकारी के साथ अगली वीडियो में। फिलहाल के लिए विदा लेंगे दोस्तों, जय हिंद।